दोस्तों जहिंद एक मेरे दोस्त का इस तरीके से सवाल था इस सर जैसे हमने पावरपॉइंट में इमिज को अपने नाम का पोस्टर बनाया तो उसे कंपुटर स्किन पर कैसे लगाएं इसको हम देखते हैं पावरपॉइंट का सवाल आया है कोरल ड्रा में भी होता ये पावर पोइंट में हुकमने कोशब चीजर्क ये आपके नाम का बना हुआ है अब यह चीज में काट में बता देता हुआ है इंटिया लिखने के बाद अब करना क्या है इसको कैसे डू में ब northeast ही लेंगे देखते जाए यह बहुत ही इज़ी है सिंपल शेप लेंगे आप यहां से और लाइन लेंगे और लाइन यहां पर खीच देंगे ऐसे ही जितना आपको लेना मैंने यहां तक ले लिया और इसके बाद दूसरा वाला व्लाइन इसको ले लिया मैंने यहां तक यह बीच का पार्ट इतना कट कर देना है बीच का पार्ट जो कट करना है यह देखिए कैसे कट होगा बहुत इसी कट हो जाएगा अब क्या करना है इसके बाद यह मैंने इसलिए ड्रॉ कर लिया है कि आपको पार्ट के लिए हो जाए कि कितना आपको color change करना है यहां के बाद हम आएंगे insert में आके हम लेंगे rectangle और यहां से ऐसे draw कर देंगे जितना हमारा यह arrow लगा क्या कहते हैं, line लगा हुआ है और दूसरा वाला भी हम एक और ले लेंगे ऐसे shape rectangle और इसको भी हम ऐसे खींच देंगे, पूरा cover कर देंगे जितना आख्छा रही है पूरा और इसको ऐसे मूपर तक सटा लेंगे line तक जितना हमको cut करना है यह अब इसके बाद क्या करेंगे हम arrow को delete कर देंगे, arrow की अब जरूरत नहीं है अब क्या करेंगे इसको select कर लेंगे पूरा इतना, इस select हो गया, select होने के बाद हम shape format shape पर आएंगे, उपर यह जब आप shape पे click करोगे तो यह option अपने आप आ जाएगा, देखिए अभी नहीं है लेकि जैसे मैं इसको लेता हूँ, जैसे मैं इसको लेता हूँ, इस तरीके से देखिए, इसे select करके, यह automatic खुल जा रहा है, shape format, तो यहाँ पर आएंगे है merge shape, यहाँ पर क्या करेंगे, fragment कर देंगे, fragment जब करेंगे, यह हमारा कुछ इस तरीके से, दोस्त, select नहीं हुआ पूरा, अब देखते हैं, select नहीं होगा तो नहीं हो पाएगा, इसको भी बड़ा कर दे रहा हूँ, select नहीं हो पा रहा है, अब यह select हो गया, अब इसके बाद हम यहाँ से करेंगे, shape पर जाकर के, यहाँ पर जाकर, हम करेंगे, fragment करेंगे, fragment करेंगे, तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा, अब इसके बाद हमको यह वाला चीज हटा देना ह उपर से, यह जो shape मैं लिया था, अब इसके अंदर का भी हम यह delete कर देंगे, जो जरुवत नहीं है, यह देखिए, इस तरीके से हमने यह part हटा दिया, एक ही यहाँ पर थोड़ा सा देखी, यह है, इसको भी हटा देते हैं, zoom करके, यह हट गया, फिर zoom कम कर ले रहे हैं, और इस उपर वाले को ऐसे select कर लेंगे, ऐसे, यह ऐसे, तो यह उपर वाला हो गया, अब यहाँ पर shape पे आएंगे, और fill में जा करके हम फिर से इसको यह कर देंगे, orange color, और नीचे का हरा रहेगा, बीच का white रहेगा, तो बीच वाले को select कर देंगे, ऐसे हम, और यहाँ पर जा और यहाँ shape fill पे आके हम इसको कर देंगे green, यह देखे बन गया, save, जैसे यह था वैसे बन गया, इस तरीके से आप powerpoint में इसको बना सकते हैं, अब यह आपका जब बन गया है, अब इसको हम कर लेंगे save, save करेंगे तो save के लिए क्लिए क्या होगा, आप यहाँ पर जाएंग इंडिया कर दिया, और इसको मैं desktop पे save कर दे रहा हूँ, यह कहीं भी कर सकते हैं, मैं desktop पे कर दे रहा हूँ, आप जहाँ चाहें, वहाँ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, all slides या just this slide, कई slide हैं, तो आपने इस slide पे बनाया है, क्यों इसी को कर लिए, just this slide कर लिए, पुरे slide के तो आगया ये, यह आगया ऊपर, यहाँ पर, तो आप इसी पर right-click कीजिए, जो आपका ये है, इसी पर आपको right-click करना है, चाहे आप open करके right-click करिए, चाहे ऐसे यहाँ पर करिए open करके, या आप इसी पर right-click करिए, कोई दिक्कत नहीं, या option आपको देखन है, set as desktop background, बस इस पर आपको क्लिक करिएगा यह देखिए यह विभूम लग गया एकदम से, तो इस तरीके से अब यह जो आपका इधर आ रहा है, यह जो आपका इंडिया बेच में लिख के आ गया यह मैं यहां से खटा के दिखा दे रहा हूँ आपको यह देखे लिखा हुआ है तो इस तरह के से किसे वी को बना करके आप जो PNG में सेब करके आप उसको सेट कर सकते हैं तो बैक्गराउंड में वोची सेट हो जाएगा दोस्त अगर अच्छा लगा वीडियो लाइक कीजेगा शेर कीजेगा और सब्सक्राइब भी कीजेगा मिलते हैं आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई